Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome back to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 1 maths Arihant workbook का chapter 1 shapes and space. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप मुझे ये बताइए कि आपका एग्ज़ाम कैसा गया और आपका रिज़ल्ट क्या आया, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। shapes and space है। Tick the objects which are inside and cross the objects which are outside. यानी कि आपको इसमें ये करना है कि आपका जो, जो भी ऑब्जेक्ट इनसाइड है यानी कि अंदर में है उसमें आपको टिक लगाना है और जो बाहर है उसमें आपको क्रॉस करना है। तो आप देख सकते हैं इस बॉटल में जो ये रखा हुआ है, ठीक है, स्ट्रॉबेरी है, तो ये इनसाइड में है, तो इसमें क्या करना है, आपको टिक करना है। और ये आउटसाइड में है यानी कि बाहर रखा हुआ है, इसमें क्रॉस करना है, ठीक है। अब देखिए इसमें, देखिए इसमें ये बाहर है, ये जो बॉय है ये बाहर है यानी कि आउटसाइड है, इसमें हम क्रॉस करेंगे और ये इनसाइड है, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। अब इसमें देखिए ये बस के अंदर है तो इसमें हम टिक लगाएंगे और ये बस के बाहर है, ये सारे बच्चे बस के बाहर हैं तो इसमें हम क्रॉस करेंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए ये वाला जो है ये अंदर रखा हुआ है, ठीक है, संदूक के अंदर रखा हुआ है यानी इनसाइड है, तो इसमें हम टिक लगाएंगे और ये आउटसाइड है, इसमें क्रॉस करेंगे। तो बस आपको इसी तरह से बनाना है, सारे में आपको टिक लगाना है और क्रॉस करना है, ठीक है। जो भी इनसाइड है उसमें आपको टिक लगाना है, जो आउटसाइड है उसमें क्रॉस करना है। अब इसमें आपको colour the picture which is bigger, अब उस पिक्चर में आपको कलर करना है जो कि बिगर है यानी कि बड़ा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है, तो ये वाला बड़ा है, इसमें आपको कलर करना है, ठीक है। आप बहुत अच्छे तरह से इसमें आप कलर करेंगे, ठीक है। इसके बाद इन दोनों में देखिए ये एलिफेंट बड़ा है, इसमें आपको कलर करना है। इसके बाद है इन दोनों में ये वाला जो है इसमें कलर करना है, ठीक है। उसके बाद है इसमें आपको कलर करना है, जो भी बड़ा है उसमें आपको कलर कर देना है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि look at the pictures below, जो नीचे पिक्चर्स दिया गया है उसे देखना है। Tick the pictures which are biggest and cross the pictures which are smallest in each part. अब इसमें जो कि बिगेस्ट है, सबसे बड़ा है, ठीक है, उसमें आपको टिक लगाना है उस पिक्चर में, और जो स्मॉलेस्ट है, जो छोटा है, उसमें क्रॉस करना है। तो यहाँ पे तीन ऑब्जेक्ट दिया गया है, देख सकते हैं, ये, ये और ये, ठीक है। इन तीनों में बड़ा कौन सा है, ये वाला है, तो इसमें आपको टिक लगाना है, और जो छोटा है उसमें क्रॉस करना है। तो ये वाला ऑब्जेक्ट छोटा है, इसमें आप क्रॉस करेंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें देखिए, इसमें कौन सा है बड़ा, ये वाला, इसमें टिक लगाएंगे, और जो छोटा है, ये वाला छोटा है, इसमें क्रॉस करेंगे।
और इसमें ये वाला बड़ा है, इसमें टिक लगा देंगे। जो छोटा है ये वाला, इसमें क्रॉस करेंगे। इसके बाद है इन तीनों में, इन तीनों में कौन सा है बड़ा, ये वाला, इसमें टिक लगा देंगे। और छोटा है ये वाला, इसमें क्रॉस कर देंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए ये इसी तरह से बनाएंगे। ठीक है, अब इसमें क्या करना है आपको कि tick the pot at the bottom. ठीक है, इसमें आपको टिक लगाना है, पॉट में टिक लगाना है जो कि बॉटम में है। तो बॉटम में कौन सा है, यानी कि नीचे ये वाला है, है ना, तो इसमें आपको टिक लगाना है। इस तरह से आप टिक लगा देंगे। ठीक है, अब इसमें देखिए tick the book on the top, जो बुक टॉप पे है उसमें टिक लगाना है। तो ये वाला बुक टॉप पे है, इसमें टिक लगा देंगे जो ऊपर में है। ठीक है, अब इसमें देखिए tick the, tick flower on the top, जो कि टॉप में है फ्लावर, उसमें आपको टिक लगाना है। तो देखिए टॉप में कौन सा है, ये वाला है। ठीक है, इसमें हम टिक लगाएंगे। उसके बाद इसमें tick, tick rabbit at the bottom, देखिए टिक लगाना है उस रैबिट में जो कि बॉटम में है। तो ये वाला देखिए, ये सबसे नीचे है रैबिट, इसमें टिक लगा देंगे। ठीक है, उसके बाद है tick the tree which is nearer to the boy. अब उसमें आपको उस ट्री में टिक लगाना है जो कि नियरर है, यानी कि नज़दीक है बॉय से। ठीक है, अब ये देखिए दो ट्री है, तो नज़दीक कौन सा है, ये वाला है, तो इसमें आप टिक लगाएंगे। Tick the person who is farther from the bus. अब उसमें आपको टिक लगाना है उस पर्सन में जो कि फार्दर फ्रॉम द बस है, यानी कि बस से दूर है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बस है और ये वाला जो है ये पर्सन ये दूर है इससे। ठीक है, तो इसमें टिक लगाएंगे। Tick the car which is nearer to the traffic signal. अब कार में आपको टिक लगाना है जो कि ट्रैफिक सिग्नल से नज़दीक है। ठीक है, तो यहाँ ये है ट्रैफिक सिग्नल और ये नज़दीक है। ठीक है, तो इसमें आप टिक लगा देंगे। इसके बाद है tick the cat which is nearest to the rat. ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है, इसमें टिक लगाना है tick the cat which is nearest to the rat. अब जो रैट से जो नियरेस्ट है, जो कि सबसे नज़दीक है, ठीक है, उसमें आपको टिक लगाना है। तो सबसे नज़दीक कौन सा है, यहाँ पे रैट है और इससे सबसे नज़दीक कौन सा है, ये है। ठीक है, तो इसमें टिक लगाएंगे। Tick the car which is farthest from the boy. अब देखिए कार में आपको टिक लगाना है जो कि फार्देस्ट है, जो सबसे दूर है बॉय से। ठीक है, यहाँ पे बॉय है और इससे सबसे दूर कौन है, ये वाला, ये वाला कार है, इसमें टिक लगाएंगे।
Tick the child which is nearest to the bus. अब देखिए उस चाइल्ड में आपको टिक लगाना है जो कि बस से नियरेस्ट है, ठीक है, सबसे नज़दीक है, ठीक है। यहाँ पे बस है और इससे सबसे नज़दीक कौन है, ये है, इसमें टिक लगा देंगे। इसके बाद है tick the bird which is farthest from the tree. अब देखिए उस बर्ड में आपको टिक लगाना है जो कि फारदेस्ट है ट्री से, यानी कि सबसे दूर है, ठीक है। यहाँ पे ट्री है और इससे सबसे दूर कौन है, ये वाला बर्ड है, तो इसमें टिक लगाएंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें आपको क्या करना है, भरना है। तो देखिए यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है, इसमें कहा जा रहा है कि Mickey is dash the skipping rope. तो ये जो मिक्की है वो कहाँ पर है, स्किपिंग रोप के अंडर है या एबव है, ठीक है। अंडर यानी कि नीचे, ठीक है, और एबव मीन्स ऊपर। तो आप यहाँ देखिए ये मिक्की जो है ये स्किपिंग कर रहा है और ये कहाँ है, ये स्किपिंग के ऊपर है, ठीक है, ऊपर है यानी कि एबव है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एबव, ठीक है, एबव लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए Goofy is dash the bicycle. तो गूफी जो है वो बाईसाइकिल के ऊपर है, ठीक है, ऑन है या बिलो है, ठीक है। बिलो मीन्स नीचे हो गया, ऑन मीन्स ऊपर हो गया, ठीक है। अब गूफी इज कहाँ पे है, बाईसाइकिल के ऊपर बैठा हुआ है, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑन, ठीक है। तो आप यहाँ पे टिक भी लगा सकते हैं, ठीक है, या आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं। तो यहाँ पे आप लिख देंगे अच्छे से। इसके बाद है इसमें देखिए Mickey is dash the box. अब Mickey is dash the box, वो ऑन द बॉक्स है या अंडर द बॉक्स है, ऊपर है बॉक्स के ऊपर या बॉक्स के नीचे है, ठीक है। तो कहाँ पे है ये, ऊपर में है मिक्की, यानी कि ऑन द बॉक्स, इसमें लिखेंगे हम ऑन, ठीक है। अब उसके बाद देखिए ये helicopter, the helicopter is dash the ground, ठीक है। अब देखिए बिलो या एबव, अभी हेलीकॉप्टर जो है वो ग्राउंड पे है, वो बिलो है या एबव है, ऊपर है या नीचे है। तो यहाँ देख सकते हैं ये ग्राउंड है, तो ग्राउंड के ऊपर यहाँ पे ये हेलीकॉप्टर है, ग्राउंड यहाँ पे है यानी कि वो एबव है, ऊपर है, तो यहाँ पे एबव लिखेंगे, ठीक है, एबव लिख देंगे। उसके बाद देखिए ये वाला जो है the umbrella is dash the girl. अब अम्ब्रेला जो है क्या है, ये जो गर्ल है अब इसके एबव, एबव है या बिलो है, नीचे है या एबव है, तो ऊपर ये रखी हुई है अम्ब्रेला को, तो एबव है, ठीक है, एबव में टिक लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे भी, ठीक है। इसके बाद है lamp, the lamp is dash the table. अब देखिए लैम्प जो है टेबल के ऑन, ऑन द टेबल है या अंडर द टेबल है, कहाँ पे है, लैम्प जो है ऊपर में रखा हुआ है, टेबल के ऊपर में रखा हुआ है, यानी कि ऑन द टेबल है, ठीक है। ऑन में टिक लगाएंगे और ऑन लिखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है।
तो इसी तरह से इसे हम बनाएंगे। उसके बाद है यहाँ पे आपका टिक ऑन एंड सर्कल, ठीक है, टिक करना है इसमें circle space shapes and cross the cross on rectangle shapes. तो देखिए इसमें क्या करना है आपको, tick on circle shapes and cross on rectangle shapes. अब इसमें आपको सर्कल shapes में टिक करना है जो सर्कल shapes में है, और जो रेक्टेंगल shapes में है उसमें आपको क्रॉस करना है, ठीक है। तो देखिए इसमें सर्कल shapes में कौन सा है, तो ये है बॉल, इसमें आप टिक लगा देंगे। और रेक्टेंगल शेप में कौन है, ये है, ठीक है, मैच बॉक्स, इसमें क्रॉस कर देंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए अब इसमें कौन सा है, ये वाला है व्हील, इसमें टिक लगाएंगे और रेक्टेंगल में है ये वाला, तो इसमें क्रॉस करेंगे। इसके बाद इसमें देखिए ये कॉइन है सर्कल में, इसमें टिक लगाएंगे और रेक्टेंगल में कौन सा है, ये वाला है, इसमें क्रॉस करेंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए इसमें है ये वाला सर्कल में है, इसमें टिक लगा देंगे, रेक्टेंगल में ये वाला है, क्रॉस करेंगे, ठीक है। इसी तरह से इसे बना लेंगे। इसके बाद है given below are some figures numbered from 1 to 9. Color these figures according to the instructions given below. इसमें देखिए नीचे कुछ फिगर्स दिए गए हैं, ठीक है, 1 से 9 तक, ठीक है। अब इसमें आपको कलर करना है, इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग उसमें कलर करना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे है पिंक, ठीक है, pink colour to be used for figure having circular shape. अब जो पिंक कलर होता है वो क्या होता है, हैविंग सर्कुलर शेप के लिए आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, आपको पिंक कलर का यूज़ करना है, कलर कर देंगे। उसके बाद है ग्रीन, तो green colour to be used for figure having conical shape. अब ग्रीन कलर जो है ना आपको कॉनिकल शेप के लिए यूज़ करना है, इसमें आप ग्रीन कलर करेंगे। इसके बाद है येलो, तो yellow colour to be used for figure having cubical shape, ये क्यूबिकल शेप के लिए यूज़ करना है येलो कलर, इसमें येलो कलर करना है। इसके बाद है red, red colour to be used for figure having cylindrical shape, ये सिलेंड्रिकल शेप के लिए यूज़ करना है रेड कलर, इसमें रेड कलर करेंगे, ठीक है। उसके बाद है अब देखिए इसमें ब्रिक है, तो इसमें भी आप कलर कर लेंगे, ठीक है। ये ब्रिक में कौन सा कलर होगा, आइसक्रीम कोन में कौन सा कलर होगा, कि कौन के लिए कौन सा यहाँ पे यूज़ हुआ था, ठीक है। कॉनिकल शेप के लिए ग्रीन कलर का यूज़ करना है, ठीक है। आपको देख लेना है कि आप क्यूबिकल शेप के लिए, सिलेंड्रिकल शेप के लिए, ठीक है, सर्कुलर शेप के लिए कौन कौन सा कलर का यूज़ हुआ है, वो सारा कलर आप इसमें करेंगे, ठीक है। इंस्ट्रक्शन दिया गया है ऊपर में, और यहाँ पे देखिए सर्कुलर शेप, सर्कुलर शेप है, ठीक है, सिलेंड्रिकल शेप, ठीक है, कॉनिकल शेप, क्यूबिकल शेप, ये सारे शेप्स हैं ना ऊपर में, तो वो आपको इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग आपको इसमें कलर करना है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है कि match the shapes given in column one with similar shapes in column two. तो कॉलम ए और कॉलम टू है यहाँ पे, ठीक, कॉलम वन है, कॉलम टू है, ठीक है। इसमें आपको सिमिलर में मैच करना है, जो भी सेम है दोनों में आपको मैचिंग करना है, कॉलम वन और कॉलम टू में। अब देखिए ये वाला ये सेम है और ये सेम है, ठीक है, इसमें मैचिंग करेंगे। इसके बाद देखिए ये वाला सेम है और ये सेम है, इसमें मैचिंग कर देंगे। इसके बाद ये वाला और ये वाला सेम है, इसमें मैचिंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद ये वाला और ये वाला सेम है, ये और ये सेम है, ठीक है। तो इसी तरह से मैचिंग कर देंगे इसमें। इसके बाद है tick the object which can slide. अब देखिए उसमें आपको टिक करना है जो ऑब्जेक्ट स्लाइड है, जिसमें स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए जो स्लाइड हो सकता है उसमें आपको टिक लगाना है। तो ये वाला देखिए ये नहीं होगा स्लाइड, ये भी स्लाइड नहीं होगा और इसे स्लाइड कर सकते हैं, तो इसमें हम टिक लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए tick the object which can roll. अब देखिए उसमें आपको टिक करना है जो रोल हो सकता है, ठीक है। तो कौन सा हो सकता है, ये वाला बॉल, तो इसमें टिक लगाएंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए इसमें कौन सा रोल हो सकता है, ये वाला हो सकता है, ठीक है। और ये भी रोल हो सकता है, इसमें भी टिक लगाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से बनाना है। उसके बाद है colour the shapes of same size with same colour. अब इसमें देखिए आपको जो है ना कलर करना है शेप्स में जो कि सेम साइज़ का है, ठीक है। सेम साइज़ में ही आपको सेम कलर करना है। तो जैसे आप देख सकते हैं ये वाला शेप और ये वाला शेप दोनों ही सेम साइज़ का है और इसमें आपको जैसे अगर आप इसमें रेड कलर करेंगे तो आप इसमें भी रेड कलर करेंगे, ठीक है। और इसके बाद ये देखिए ये वाला और ये वाला ये भी सेम साइज़ का है। अगर आप इसमें येलो कलर करते हैं तो आप इसमें भी येलो कलर करेंगे। ये वाला और ये वाला सेम साइज़ है, इसमें अगर आप ग्रीन कलर करेंगे तो इसमें भी ग्रीन कलर करेंगे। तो आपको इसी तरह से इसे भी बनाना है, ठीक है। उसके बाद है match the similar shapes, one has been done for you. तो यहाँ पे सिमिलर शेप में मैच करना है। तो एक तो जैसे कि आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, तो जैसे कि ये वाला सेम है तो इसमें सेम में मैच कर दिया गया है। अब इसमें देखिए फिर कौन सा है, सेम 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 में आपको करना है ये वाला, ये दोनों सेम है, इसमें कर देंगे मैचिंग। उसके बाद ये वाला ये वाला ये वाला दोनों सेम है, इसमें हम करेंगे मैचिंग। ये वाला और ये वाला, ये दोनों सेम है, इसमें मैचिंग कर देंगे, ठीक है। तो इसी तरह सारे में आपको मैचिंग कर देना है, ठीक है। उसके बाद है colour the figures with the help of instructions given in each part. अब इसमें कलर करना है आपको जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग। अब इसमें देखिए जैसे कि यहाँ पे ट्रायंगल है तो ट्रायंगल में आपको क्या करना है, रेड कलर करना है। जितने भी ट्रायंगल हैं यहाँ पे, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल है, ये सारे हैं जो भी इस फिगर में दिया गया है उसमें आपको रेड कलर करना है। उसके बाद स्क्वायर में क्या करना है, ब्लू कलर करना है। तो स्क्वायर आप देख लेंगे यहाँ पे ये वाला, ये जितने भी स्क्वायर हैं उसमें आप कर देंगे ब्लू कलर, ठीक है। उसके बाद सर्कल में आप कौन सा करेंगे, येलो कलर, ये वाला है ना, इसमें येलो कलर कर देंगे। उसके बाद रेक्टेंगल, रेक्टेंगल जो है उसमें आप ग्रीन कलर करेंगे, ठीक है। जितने भी रेक्टेंगल हैं उसमें ग्रीन कलर कर देंगे। तो इस तरह से ये फिगर आपका कंप्लीट हो जाएगा, बहुत ही सुंदर लगेगा। तो इसमें आप कलर कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें देखिए, इसमें स्क्वायर में ब्लू कलर करना है, सर्कल में ऑरेंज करना है, ट्रायंगल में ग्रीन करना है, रेक्टेंगल में रेड करना है, ठीक है। तो ये वाला जो है फिगर ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसमें जो भी है आप ये सारे कलर कर लेंगे, ठीक है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे channel N C R T the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड जितने भी, जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.